Corona की दूसरी लहर ने देश और दुनिया पर ऐसा कहर बरपाया कि इससे करोड़ों लोग संक्रमित हुए और लाखों लोगों की जान जा चुकी है। वहीं अब पूरी दुनिया से ऐसी खबरें आ रही हैं कि कोरोना से ठीक हो चुके मरीजों में भी कई महीनों तक कोरोना के लक्षण दिख रहे हैं, जिसे लेकर लोगों के मन में डर बना हुआ है। देखिए रिपोर्ट।
कोरोना की दूसरी लहर ने देश और दुनिया में कहर बरपाया है। दूसरी लहर पहले के मुकाबले ज्यादा घातक है। इस बार लोग संक्रमित भी पहले से ज्यादा हुए हैं। लोगों की जान भी पहली लहर के मुकाबले इस बार ज्यादा गई है। दूसरी लहर में जितने लोग संक्रमित हुए उनमें से ज्यादातर लोग घर पर रहकर ही ठीक हुए, जबकि कुछ लोगों को ज्यादा परेशानी होने पर अस्पताल में भर्ती करवाना पड़ा, जबकि कई लोगों की इस बीमारी ने जान ले ली है। कोरोना से जो मरीज ठीक हुए हैं उन्हें आज भी कोई ना कोई परेशानी जरूर है। Corona Virus व्यक्ति के अंदर से जाते जाते भी लोगों को कई महीनों तक परेशान कर रहा है। एक रिपोर्ट में यह दावा किया गया है कि जो लोग कोरोना से ठीक हुए हैं उन्हें कोरोना अगले 5 से 6 महीने तक अपना एहसास करवा रहा है। एक रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है कि कोरोना की दूसरी लहर अपने साथ नए नए संकट लेकर आ रही है। नए रिसर्च में ये दावा किया गया है कि जो मरीज कोरोना से ठीक हो चुके हैं उनमें अगले 5 से 6 महीने तक कोरोना के लक्षण मौजूद रह रहे हैं। मेडिकल की दुनिया में इस स्थिति को लॉन्ग कोविड का नाम दिया गया है। एक्सपर्ट के मुताबिक ऐसा सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में देखा जा रहा है। दुनिया भर के लोग जिन्हें भी कोरोना हुआ है उनमें कोरोना से ठीक होने के बाद भी कोरोना के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। कोरोना से ठीक होने वाले मरीजों में जब ये लक्षण दिखाई देते हैं तो ऐसे में लोगों को ये लगने लगता है कि कहीं फिर से तो वो कोरोना की चपेट में नहीं आ गए हैं, और ये डर लगना भी स्वाभाविक है, क्योंकि एक बार कोरोना का दंश झेल चुके लोग एक बार फिर से इस वायरस की चपेट में बिल्कुल भी नहीं आना चाहते हैं। लेकिन सवाल उठता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है? जो मरीज कोरोना से उबर चुके हैं उनमें लक्षण क्यों मिल रहे हैं? एक्सपर्ट इसके पीछे की वजह बताते हैं कि जिन लोगों की तबीयत कोरोना से संक्रमित होने के बाद ज्यादा खराब हुई या जिन्हें अस्पताल में भर्ती करवाने की नौबत आ गई, उन लोगों में 5 से 6 महीने तक कोरोना के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। स्टडी में यह भी दावा किया गया है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ गंभीर लक्षण वाले मरीजों को ही ये समस्या हो रही है, बल्कि ये दिक्कत उन लोगों में भी देखी जा रही है जिनमें कोरोना के हल्के लक्षण थे। उनमें भी ज्यादा दिनों तक कोरोना के अलग अलग तरह के लक्षण देखे जा रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना से ठीक हो चुके लोगों में कई तरह के लक्षण लंबे समय तक मिल रहे हैं।
कोविड से रिकवर होने के बाद लोगों में सबसे ज्यादा थकान की समस्या देखी गई। रिपोर्ट के अनुसार 11.8% लोगों में रिकवर होने के बाद थकान के लक्षण देखे गए। वहीं 10.9% लोगों में कफ के लक्षण लंबे समय तक बने रहे। इसके साथ ही 6.4% लोगों में स्वाद की कमी, जबकि 6.3% लोगों को स्मेल नहीं आ रही थी, जबकि 6.2% लोगों के गले में दर्द की शिकायत आई है, जबकि 5.6% लोगों में सांस लेने की समस्या हो रही है। कई मरीजों में यह लक्षण रिकवर होने के बाद कुछ हफ्तों से लेकर 5 से 6 महीने तक बने रहते हैं। जानकारी के मुताबिक भारत में ऐसे मरीजों का डेटा तैयार किया जा रहा है जिनमें रिकवर होने के बाद भी कोरोना के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। कई बार रिकवर हो चुके लोगों को बुखार भी आ रहे हैं। ऐसे में लोग परेशान हो जाते हैं कि कहीं उन्हें दोबारा कोरोना तो नहीं हो गया है। हालांकि इसे लेकर एक्सपर्ट्स का कहना है कि ऐसा होने पर घबराने की जरूरत नहीं है, बल्कि लोगों को सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि जिन लोगों की इम्यूनिटी पावर कमजोर रही हो, हो सकता है कि उनमें ऐसे लक्षण पाए जा रहे हो। इसीलिए अगर ऐसा होता है तो आप डॉक्टर से संपर्क भी कर सकते हैं। लेकिन राहत की बात यह है कि ऐसे लोगों को ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। Special desk, total news.